क्या आठने कभी सोचा है कि समुदर के बीच में विसाल ओयल रिक्स को बनाया जाता है वेल समुदर की गयरही इतनी ज़्यादा होती है कि मगर इंसानों ने सोच लिया और डून निकाला चैलेंजर डीप को जो 6.8 मील गयरा है अगर माउंट एवरेस्ट को यहां पर उल्टा करके रख दे तो फिर भी वो बोटम से एक मील दूर रहेगा तो इन सब के बीच इन मेगा इस्ट्रक्चर को कैसे बनाया जाता है जहां लेरे 10 इस्टोरी बिल्डिंग जितनी उची हो सकती है इसी बात को लेकर कुछ लोगों ने सोचा कि पहले इंजिनियर्स ओयल डिक्स को बनाते हैं और फिर उसके चार ओर समुदर को अगर समुदर के नीचे कम गयराई में जमीन होती है तो वहां पर फूली सीरी स्ट्रक्चर को बनाया जाता है लेकिन अगर पानी गयरा है तो इनको तेरा है जाता है नीचे मजबूती से जोड़ कर